hello friends, मैं Devendra Arya आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Devendra Arya पर। और आज का हमारा जो वीडियो है वो मोस्ट अवेटेड वीडियो है, क्योंकि हम लाए हैं आज आपके लिए class 10th की जो English है, जनरल English एमपी बोर्ड वालों के लिए, उसमें से कुछ महत्वपूर्ण लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस, ठीक है, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए हैं जो आपको 4 मार्क्स दिलवाएंगे, है ना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा जल्दी से, है ना, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको, है ना, नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपको इस प्रकार के वीडियोस प्रोवाइड होते रहें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the message of the poem light the lamp of thy love. जो पोएम है light the lamp of thy love, उसका मैसेज क्या है, यानी कि वो क्या मैसेज देती है, क्या संदेश देती है। तो live and let live and we should live peacefully leaving behind all materialistic world. Live and let live का अर्थ होता है जियो और जीने दो, और वी शुड लिव पीसफुली, और हमें शांतिपूर्वक जीवन जीना चाहिए, leaving behind all materialistic world. Leaving का अर्थ होता है छोड़ना, बिहाइंड यानी पीछे, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड यानी कि भौतिक संसार को, यानी कि हमें शांतिपूर्वक जीना चाहिए भौतिक संसार को पीछे छोड़ते हुए। We should love to the whole mankind, हमें संपूर्ण मानव जाति से प्रेम करना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड हो गया, what was the duty of the little boy. छोटे से लड़के का कर्तव्य क्या था, उसका दायित्व क्या था, है ना। तो the duty of the little boy was to come to, ये शोल नहीं है, स्कूल, इसको मिसप्रिंट हो गया है, है ना। Come to school early in the morning each day. छोटे से बच्चे का कर्तव्य था कि रोज सुबह जल्दी स्कूल आना। To start the fire in the coal stove, और कोल स्टोव के अंदर आग जलाना। And warm the room before his teacher and his classmates arrived, और उसके स्कूल के शिक्षक और स्कूल के दूसरे साथी ना आए उसके पहले पूरे स्कूल की बिल्डिंग को गर्म करना, ये उसका कर्तव्य था। आगे बढ़ते हैं। How did the boy make himself able to walk and run. बच्चे ने, लड़के ने अपने आप को चलने और दौड़ने के काबिल कैसे बनाया? तो when the boy was into the yard with his mother on wheel chair, जब बच्चा आंगन में होता था अपनी माँ के साथ व्हील चेयर के ऊपर, ही threw himself from the chair, वो क्या करता था, अपने आप को कुर्सी से नीचे गिरा लेता था। He pulled himself across the grass, वो अपने आप को घास के ऊपर घसीटता था। ड्रैगिंग हिज लेग बिहाइंड, और पीछे पीछे उसकी टांगे भी घसीटती थी। With great effort he raised himself up on the fence, और बहुत मेहनत करने के बाद वहाँ कैसे तैसे करके बागड़ तक पहुँचता था, उसकी जो बाउंड्री होती थी वहाँ तक। He walked along the fence, और धीरे धीरे वहाँ उस बागर, वो जो बाउंड्री है उसके सहारे चलना शुरू किया उसने। And decided that he would walk, और उसने डिसाइड किया, निश्चय किया कि वहाँ चलेगा और चल के बताएगा। अगला क्वेश्चन है, what did the three revolutionaries do while going towards the place of execution. जो तीनों क्रांतिकारी थे वो जब फांसी उनको दी जाने वाली थी तो एग्जीक्यूशन यानी कि फांसी के फंदे पर जाते समय क्या कर रहे थे? तो the three revolutionaries walked along singing a patriotic song in a happy and friendly mood. तीनों क्रांतिकारी साथ साथ चल रहे थे, है ना, सिंगिंग ए पैट्रियोटिक सॉन्ग, एक देशभक्ति गीत गा रहे थे। कैसे मूड में गा रहे थे? बहुत ही हैप्पी, खुशी, खुशनुमा और बहुत ही दोस्ती पूर्वक मूड में वो एक पैट्रियोटिक सॉन्ग यानी देशभक्ति गीत गाते गाते फांसी के फंदे तक जा रहे थे। अगला क्वेश्चन है, why did Sardar Kishan Singh do to avoid any untoward incident? Sardar Kishan Singh ने किसी भी अनटूवर्ड इंसिडेंट यानी कि अनहोनी घटना को टालने के लिए क्या किया, है ना। उन्होंने जब उनके बच्चे को फांसी दी जाने वाली थी तो जेल के बाहर लोगों की भीड़ इकट्ठा ना हो, कोई उपद्रव ना हो, निर्दोष लोग ना मारे जाएँ, इसलिए उन्होंने क्या किया? तो Sardar Kishan Singh managed to drive away the crowd a little further from the gate to avoid some untoward incident. Sardar Kishan Singh ने कैसे तैसे करके उस भीड़ को उस गेट यानी जहाँ पर फांसी दी जाने वाली थी, जेल की जो गेट था उस गेट से दूर हटाने के लिए, है ना, उस अनहोनी को टालने के लिए, है ना, एक भीड़ को अलग खींच लिया and started delivering a speech to divert their mind from the gallows, और उनके दिमाग को फांसी से हटाने के लिए, है ना, उन्होंने क्या कर दिया, स्टार्टेड डिलीवरिंग ए स्पीच, भाषण देना शुरू कर दिया ताकि लोगों का ध्यान फांसी से हट जाए, है ना, कोई उपद्रव ना हो और उनकी बात को सुने, सुना, लोग जब सुनेंगे तो उनकी तरफ आ ही जाएँगे। तो भीड़ को उन्होंने अलग खींचने के लिए, है ना, गेट के साइड में क्या किया, भाषण देना शुरू कर दिया। अगला है, what are the disadvantage of being angry, describe. Very important question. Disadvantage क्या होते हैं क्रोध करने के, क्या जो है नुकसान होते हैं, डिस्क्राइब कीजिए। तो the anger snatch away the charm of the face, जो क्रोध होता है वो चेहरे की सुंदरता को छीन लेता है। वी कांट वर्क प्रॉपरली, हम ठीक से काम नहीं कर सकते क्रोध वाले मूड में। इट डैमेज आवर हेल्थ, ये हमारे स्वास्थ्य को भी नुकसान पहुंचाता है। People do not like angry man, और लोग क्रोधित व्यक्ति को पसंद भी नहीं करते हैं। आगे बढ़ते हैं। Why did Pratap Singh call Bhamashah the saviour of Mewar? Pratap Singh ने भामाशाह को मेवाड़ का रक्षक क्यों कहा था? तो Pratap Singh called Bhamashah the saviour of Mewar because he had offered all his wealth to him for feeding and arming his army. क्योंकि भामाशाह ने, है ना, उनके सामने एक प्रस्ताव रखा था कि मैं अपना सारा धन, है ना, आ, लेकर आया हूँ। क्यों लेकर आया हूँ? कि मैं चाहता हूँ कि आपके आर्मी को जो है, इस धन से हथियार मिले और खाने की चीज़ें भी आप इस धन से लेकर आए, so that we may not go into exile and retain Mewar. It would therefore because of him that Mewar would be save from Mughals. ताकि हम लोगों को, है ना, ये एक्साइट नहीं है, एक्साइल बोलेंगे हम इसको, हम लोगों को यहाँ से, है ना, भागना ना पड़े, यहाँ से देश निकाला ना करना पड़े और हम कैसे तैसे करके रिटेन मेवाड़, मेवाड़ को बचा सकें ताकि है ना मेवाड़ जीवित रह सके और हम भी जो है मुगलों से इसे सुरक्षित निकाल सके। इसलिए भामाशाह को जो है प्रताप सिंह ने मेवाड़ का रक्षक कहा था, क्योंकि भामाशाह अपने सारा धन दौलत लेकर उनके पास आए थे कि आप है ना इस धन का उपयोग कीजिए और मेवाड़ को बचाइए। आगे बढ़ते हैं। What did Doctor Kalam feel when he was going to face the interview? Doctor Kalam कैसा फील कर रहे थे जब वो इंटरव्यू देने के लिए गए थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Doctor Kalam felt that at the selection board emphasis was more on personality than on intelligence. Doctor Kalam ने महसूस किया कि जो सिलेक्शन बोर्ड था उसने क्या किया था कि इंटेलिजेंसी की बजाय पर्सनालिटी यानी व्यक्तित्व, इंटेलिजेंसी का अर्थ होता है बुद्धिमत्ता की बजाय व्यक्तित्व के ऊपर ज़्यादा एम्फेसिस दिया था, ज़्यादा जोर दिया था। He was excited but nervous, वहाँ बहुत ही उत्तेजित थे लेकिन थोड़े से है ना व्याकुल थे। डिटरमाइंड बट एंशियस, थोड़े से दृढ़ निश्चय भी थे, साथ में चिंतित भी थे। कॉन्फिडेंट यानी कि थोड़े आत्म आत्मबल के सहारे या समझ लिया जाए कि आत्मविश्वास से भरे हुए थे, बट टेंस, टेंस यानी थोड़े से चिंतित भी थे, थोड़े से परेशान भी थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Last question, how did Subuddhi prove himself innocent at last? Subuddhi ने अंततः अपने आप को निर्दोष कैसे साबित किया? तो when Subuddhi heard the voice of the goddess of the forest, जब सुबुद्धि ने जंगल की देवी की आवाज सुनी, he felt that somebody was hiding in the tree, तो वो समझ गया कि इस पेड़ में कोई छुपा हुआ है। He begged the जज to burn the fire around the banyan tree. उसने जज से प्रार्थना की कि वहाँ इस बरगद के पेड़ के आसपास आग जलाना चाहता है। When the जज परमिटेड हिम, जब जज ने उसको अनुमति दे दी तो he instantly lit a big fire around the tree. उसने तत्काल उस पेड़ के आसपास एक आग लगा दी। Soon the dry leaves began to burn brightly. बहुत ही जल्दी सूखी पत्तियां है ना जलना शुरू कर दिया तेजी से उन्होंने। The smoke and the fire compelled Kubuddhi's father to come out of the trunk in front of the जज। और जो धुआं और आग जब कुबुद्धि के पिता तक पहुंची तो उसने उस आग और धुएं ने उसको कंपेल्ड कर दिया, मजबूर कर दिया। कहाँ, क्या, किस लिए मजबूर, मजबूर कर दिया कि जज के सामने पेड़ के बाहर आने के लिए उसने मजबूर कर दिया। To see it the जज सेट सुबुद्धि फ्री, और यहाँ देखकर जज ने सुबुद्धि को फ्री कर दिया। एंड सेंटेंस्ड कुबुद्धि, और कुबुद्धि को सजा दी। In this way he proved himself innocent. इस तरीके से सुबुद्धि ने अपने आप को निर्दोष साबित कर दिया। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको ये जो सारे क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन वेरी हेल्पफुल साबित होंगे आपके एग्जाम के लिए। इसी प्रकार के जो है अच्छे और इम्पोर्टेंट वीडियो में लाता रहूँगा। आप लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा, घर पे रहिएगा, है ना। एग्जाम की तैयारी अच्छे से कीजिएगा। जो भी क्वेरीज वगैरह है वो आप कमेंट करके मुझसे पूछिएगा और एक वेल विशर के तहत मैं आपकी जो है सारी मदद करने की कोशिश करूँगा। लेकिन आपको क्या करना है, लाइक करना है ज़रूर और चैनल को सब्सक्राइब करना है। Okay friends, thank you very much, धन्यवाद।